Hi guys, this is PRABHAT SOLUTION. CG व्यापम से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि हमने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि सीजी व्यापम का पेपर आपका होना संभावित है ही और वो होकर ही रहेगा। छत्तीसगढ़ व्यापम ने आज बीएड के लिए और डीएलएड के लिए यहाँ पे प्रवेश परीक्षाओं का जो भी यहाँ पे तिथि है, कब से आपको आवेदन करना है, कब से आपको यहाँ पे फॉर्म भरना है, कैसे आपको एडिटिंग करना है और कब तक आपका प्रवेश पत्र जारी होगा, किस दिन आपका एग्जाम होगा, इन सभी का डेटा इन्होंने यहाँ पे अपने ऑफिशियल साइट पे जारी कर दिया है। आप इनके ऑफिशियल साइट में आ करके देख सकते हैं। पहला जो यहाँ पे लिंक आपको मिलेगा, यही लिंक आपका प्रेस विज्ञप्ति आज ही के डेट पे 20 जुलाई को यह जारी किया गया है और मात्र दो दिन बाद आपका फॉर्म यहाँ पे फिलअप होना भी शुरू हो जाएगा। तो जो Pre Bed का यहाँ पे फॉर्म डालना चाहते हैं या जो Pre Dled का यहाँ पे डालना चाहते हैं वो यहाँ पे इस वीडियो को देखें। और बाकी लोग का जो आपका सी जी पी ए टी हो गया, PET हो गया, PPHT हो गया, PPT हो गया, इन सबका भी जो वेट कर रहे हैं वो भी इन वीडियो को पूरा देखें। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे अब स्थिति क्लियर हो चुका है, आपके एंट्रेंस एग्जाम होने ही हैं। तो यहाँ पे आपको आना है और इस लिंक को आपको सबसे पहला वाले लिंक को आपको यहाँ पे क्लिक करना है। चलिए हम इसको क्लिक करते हैं और पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं। ऐसा कुछ आपका पेज ओपन होगा और यहाँ से आपको पीडीएफ को डाउनलोड करना है। अब यहाँ पे देखिए बीस सात दो हज़ार इक्कीस आज ही का डेट का आपका यह जारी है। साफ साफ मेंशन किया है कि आपका Pre Bed का, Pre Dled का यहाँ पे प्रवेश परीक्षा आयोजन करने के संबंध में है, ठीक है। इनको ऑनलाइन यहाँ पे यहाँ पे इनको मिल गया है संचालक एस सी ई आर टी, मतलब राज्य शैक्षणिक अनुसंधान परिषद जो आपका रायपुर है। इन्होंने साफ साफ कहा है कि हम चाहते हैं कि बीएड का और डीएलएड का प्रवेश परीक्षा हो इस साल, पिछले साल तो हुआ नहीं था। और यहाँ पे इन्होंने व्यापम को कह दिया कि भैया आप इनका पेपर ले लो, तो इन्होंने यहाँ पे Official Notification जारी कर दिया है। एक चीज़ आप समझना कि जितने भी व्यापम पेपर ले रहा है यह व्यापम अपने मन से नहीं लेता है, इनकी ऊपर की जो बॉडी है, जैसे आपका सीजी आपका हो गया PAT, ठीक है, यानी प्री एग्रीकल्चर टेस्ट, इसके लिए आपका क्या होता है, आईजीकेवी रायपुर मतलब इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय कहेगा सीजी व्यापम से कि भैया सी जी पी ए टी का पेपर ले लो, तो सीजी व्यापम सी जी पी ए टी का पेपर ले लेगा। अगर ये बोलेगा मत लो तो वो नहीं लेगा। सेम इसी तरह आपका क्या होता है, जैसे आपका सी जी पी ई टी का हो गया प्री इंजीनियरिंग टेस्ट जिसको बोलते हैं, PPT हो गया प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट और आपका PPHT हो गया। इसके लिए कौन जिम्मेदार है? तो सीजी व्यापम इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। इसके लिए आपका छत्तीसगढ़ का जो आपका कौशल विकास विभाग है या तकनीकी शिक्षा विभाग है वो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है। वो यहाँ पे सीजी व्यापम को नोटिस भेजते हैं कि भैया इन इनका पेपर ले लो, इस इस टाइप के डेट रखना और ऐसा करके यहाँ पे आप हमें आंसर शीट बना करके रैंक वगैरह प्रोवाइड करना, ठीक है। तो ये सीजी व्यापम का काम नहीं है। सीजी व्यापम के पास यहाँ पे निर्देश आता है, सीजी व्यापम के पास रिक्वेस्ट आता है कि आप फलाना पेपर लो, तब सीजी व्यापम यहाँ पे नोटिस निकलता है। तो सेम यहाँ पे देखो लिखा है कि व्यापम को ईमेल से प्राप्त संचालक एस सी ई आर टी रायपुर का पत्र मिल गया। यहाँ पे ये मेंशन हो गया कि आप ये पेपर का एंट्रेंस एग्जाम आप करा दो, तो वही पूरा डेट शेड्यूल यहाँ पे जारी कर दिया है, ठीक है। तो बाकी किसी को डाउट नहीं होना चाहिए कि बाकी का क्यों नहीं आया है। जैसे जैसे यहाँ पे सारे विभाग यहाँ पे जारी करेंगे वैसे वैसे सीजी व्यापम सभी का ऑफिशियली अपडेट यहाँ पे जारी करेगा, ठीक है। तो Pre Bed के लिए आपका 22 जुलाई 2021।
मतलब आज मंगलवार है, गुरुवार से इनका एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा। अभी तक कोई फॉर्म नहीं भराया गया था, यही फॉर्म जो भराना था इसको निरस्त किया गया था, ठीक है। अब ये फॉर्म आपका 22 जुलाई से चालू होगा जो कि 5 अगस्त तक चलेगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसके बाद आपका इस साल का फॉर्म फिलअप नहीं होगा, ठीक। अब 5 अगस्त के बाद 6 अगस्त से लेकर के 8 अगस्त के बीच का आपका डेट है। आपसे कोई गलती हो गया, आपसे कोई त्रुटि हो गया, आपने कुछ मिस्टेक कर दिया, उन सबको आप यहाँ पे सुधार सकते हैं, ठीक है। ये 6 से 8 अगस्त तक ये होगा। 20 अगस्त को आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा कि आपको सेंटर दिया गया है तो कहाँ दिया गया है, कौन सा स्कूल दिया गया है, कितने बजे हो सकता है, ये सारी चीज़ें आपको डिटेल दे दिया जाएगा। और 29 अगस्त रविवार को आपका पेपर 10 बजे से बारह बज के पंद्रह मिनट तक होना यहाँ पे प्रस्तावित है, ये संभावित है, ठीक है। गवर्नमेंट का कुछ आदेश आ जाए तो ऊपर नीचे हो सकता है, वरना इस डेट पे आपका पेपर हो ही जाएगा। तो 22 जुलाई से आपका फॉर्म भराएगा और 29 अगस्त को आपका पेपर है, मतलब एक महीना और 2-4 दिन आगे पीछे आप जोड़ लो, इतने दिन का आपको समय केवल मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इनके लिए तो समय आपका स्टार्ट हो गया है, जिनका तैयारी यहाँ पे नहीं है, बाकी सी जी पी ए टी वाले, PET वाले, ये सब तैयारी करना चालू कर दो, क्योंकि आपको सी जी व्यापम मात्र एक महीने तक का ही समय देगा और एक महीने में आप पढ़ोगे या रिवीजन करोगे ये आपके ऊपर है, ठीक है। इसी तरह अगर हम बात करें Pre Dled का, तो इनका भी 22 जुलाई से आपका फॉर्म फिलअप होगा, ठीक है। 5 अगस्त तक इनका भी लास्ट डेट रखा गया है। सेम शेड्यूल उनका भी हूबहू है, कोई यहाँ पे चेंज नहीं है। चेंज यहाँ पे क्या है कि इनका सुबह शिफ्ट में पेपर हो रहा है और Pre Dled वाले का शाम शिफ्ट में पेपर हो रहा है। 2 बजे से लेकर के 4:15 के बजे तक यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका पेपर होना है, ठीक है। और कल के न्यूज़ आर्टिकल में, कल के मीडिया आर्टिकल में, कल के पेपर में भी आपको न्यूज़ मिल जाएगा, ठीक है।